Hello everyone, welcome to my channel. चलिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत यमी सी खिचड़ी और उसके साथ एक क्विक सी चटनी। इस तरह का कॉम्बिनेशन शायद ही आपने कभी ट्राई किया होगा। हम्म, कुछ सिंपल टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ हम इसे फॉलो करेंगे और आपकी खिचड़ी हमेशा ही खिली खिली बनेगी। चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए मेरी खिचड़ी कितनी खिली खिली बनी हुई है। इसके लिए देखते हैं कि हमें क्या क्या चाहिए। सबसे पहले हम साबूदाना लेंगे। साबूदाना हमेशा आप बड़े बड़े साबूदाना जो मार्केट में मिलते हैं वो लीजिएगा, वो खिचड़ी के लिए बहुत अच्छे होते हैं। सबसे पहले मैंने साबूदाना, एक कटोरी साबूदाना लिया है और एक आलू लिया है जो पानी में रखे हैं और दो टमाटर जो मैंने चॉप करके रखा हुआ है और दो चम्मच जो है धनिया पत्ती है एक और तीन चिलीज़ ली है मैंने जो थोड़े लंबे लंबे स्लाइसेस में काटे हैं और हाफ चम्मच क्यूमन लिया है, जीरा, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर। अब सबसे ज़रूरी स्टेप, साबूदाने को फुलाने का सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट स्टेप होता है जो आप फॉलो करेंगे तो आपकी खिचड़ी जो है हमेशा अच्छी बनेगी। सबसे पहले हम एक ऐसी छन्नी रखेंगे और उसे दो तीन बार पानी में अच्छे से धुलेंगे। जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ आप उसी तरह से इसे फॉलो करेंगे तो आपकी खिचड़ी जो है वो हमेशा खिली खिली बनेगी। दो तीन पानी में इसे अच्छे से धो लीजिए। अब पानी डालने का हमेशा साबूदाने को ऊपर तक नहीं भिगोना, हमेशा उसे पानी जो है हमेशा नीचे रहना चाहिए जिससे वो अच्छे से फूल। आप अगर उसके ऊपर कर देंगे तो साबूदाने गीले हो जाएंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डालना है और साबूदाने के नीचे रहना चाहिए पानी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है एक अच्छी खिचड़ी बनाने के लिए, आप इसे ज़रूर फॉलो करिएगा। सिर्फ दो घंटे के लिए, दो ढाई घंटे के लिए इसे फुला दिया है और ये देखिए एकदम से फूल गए हैं। इसे पूरी रात भिगोने की ज़रूरत नहीं है, आप दो ढाई घंटे भी फुला देंगे। देखिए कितने खिले खिले हैं। चटनी बनाते हैं उसके लिए मैंने एक कढ़ाई में दो टेबलस्पून ऑयल डाला है। ऑयल जैसे ही हीट हो जाए मैं हाफ टी स्पून क्यूमिन डाल रही हूँ। अब क्यूमिन थोड़ा सा चटक जाए तभी हम अपने टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद मैं इसमें सेंधा नमक डाल रही हूँ और आज सब चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। हमें इसे नमक डालकर थोड़ी देर के लिए ढक देना है जिससे सारे टमाटर अच्छे से गल जाएं। दो मिनट हो गए हैं, देखिए हमारे सारे टमाटर जो हैं वो अच्छे से गल गए हैं।
इस टाइम पे हम इसमें गर हम अपना गरम मसाला, काली मिर्च का पाउडर, पुदीने की पत्तियाँ जो मैंने छोटे छोटे बारीक काट के रखी है और थोड़ी सी धनिया पत्ती भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे अच्छे से चलाएंगे। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। हमारी चटनी जो है वो रेडी हो रही है। बस इसे हाफ मिनट तक और कुक करना है और ये रेडी है। हाफ मिनट हो गए हैं। देखिए अब हमारी चटनी जो है एकदम रेडी है। चलिए अब अपन हम खिचड़ी बनाते हैं। एक कढ़ाई लेंगे, उस पर मैंने एक टेबल स्पून ऑयल डाला है। उसके बाद मैं ये कुछ करी लीव्स डाल रही हूँ। वो जैसे ही चटकने लगे उसके बाद हम जीरा, हरी मिर्च हरी मिर्च ही लीजिएगा, लाल मिर्च से उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता, हरी मिर्च से बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। और इनको सिर्फ थोड़ी देर के लिए भूनना है। अब इसमें हम अपने आलू जो है उसे भी डाल देंगे और अच्छे से लाल होने तक भूनेंगे। इसी टाइम पे मैं सेंधा नमक डालकर इसे चलाती हूँ, जिससे आलू जो है और जल्दी सॉफ्ट हो जाए। और दो मिनट ढक दीजिए। आलू जो है हमारे एकदम लाल हो गए हैं और देखिए एकदम सुनहरे कलर के दिखने लगे हैं। इसी टाइम पे हम अपने साबूदाना डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। को हम अच्छे से मिला मिलाएंगे और ज़्यादा इसे पकाना नहीं है। जब तक इसका थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट कलर हो जाए तब तक ही हमें इसे कुक करना है। चलिए अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं कि सारी चीज़ें इसमें अच्छे से मिल जाएं।
आप बहुत ज़्यादा साबूदाने को चलाएंगे तो ये एक दूसरे पे चिपक जाएंगे और बीच बीच में ढक ढक कर भी इसे पकाने से ये थोड़े खिले खिले बनते हैं। ये सारे tips and tricks follow करेंगे तो आपके साबूदाना हमेशा ही खिले खिले ही बनेंगे। अगर बहुत ज़्यादा आप इसे चला देंगे तो ये एक दूसरे पे चिपक जाएंगे। देखिए ये सब कुछ अभी चलाते चलाते एकदम अलग हैं। इसी तरह बीच बीच में अब हम अपनी मूंगफली, भुनी हुई मूंगफली इसमें डाल देंगे और ये धनिया पत्ती डालकर, और ये इम्पॉर्टेंट स्टेप ये है लेमन जूस, इससे ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। अब सब चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिए। हमारी खिचड़ी जो है रेडी है। चलिए इसे प्लेट में निकाला जाए। देखिए बनी है ना एकदम खिली खिली खिचड़ी, और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा यमी लगती है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो please like, subscribe and share and comment on my channel. Thank you.